Hey everyone, welcome to welcome to the session. तो आज इस session में हम फिर से एक बार आपके साथ जुड़े हैं और आपको यहाँ पे डिस्कस करेंगे आपके साथ electric charges and field. तो ये भाई एक बहुत जबरदस्त session है, बहुत इंपॉर्टेंट session है और eklavya batch में आपका फिर एक बार स्वागत है, जहां पे हमारा डिस्कशन किसके ऊपर होने वाला है, electric charges और field का। एक नवी शुरुआत हम करने जा रहे हैं। फिर से आपको एक बार पूरा सिलेबस neet 2023 के लिए आपको पढ़ाने वाले हैं। तो आप फटाफट से इस session के अंदर जुड़ जाओ और जल्दी से इस session को लाइक जरूर कर देना और शेयर जरूर कर देना। और आपको बता दूं यार, आ, थोड़ा सा आज लेट हुए हैं, कुछ टेक्निकल फॉल्ट की वजह से आज हम इस session में लेट हुए हैं, लेकिन कल से आपको बिल्कुल टाइम पे मिलने वाले हैं, that is at 12 PM, जहां पे बढ़िया तरीके से हमारे ये जो चैप्टर्स हैं, चाहे आप क्लास ट्वेल्थ के लगा लो, पहले पूरी ट्वेल्थ कंप्लीट कराई जाएगी, फिर आपको इलेवेंथ कंप्लीट कराई जाएगी। तो जल्दी से एक बार चैट बॉक्स के अंदर जुड़ेंगे। Eklavya batch में आपका स्वागत है, जहां पे Eklavya batch का पहला लेक्चर electric charges और field का आपके सामने आएगा। और आज हम डिस्कस करने वाले कुछ ऐसे topics, basic of charges, method of charging, charges क्या होते हैं, कितने तरीके के चार्ज होते हैं, ये डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ मेथड ऑफ चार्जिंग डिस्कस करने वाले, कितने तरीके से आप एक बॉडी को चार्ज कर सकते हो, ये भी डिस्कस करने वाले हैं। बहुत बढ़िया तरीके से इस बैच को हम कंटिन्यू करने वाले हैं, कंसिस्टेंटली आपको पढ़ाने वाले हैं, बढ़िया तरीके से आपको पढ़ाने वाले हैं। साथ ही साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करेंगे। आज कुछ टेक्निकल फॉल्ट के कारण आज थोड़ा सा लेट हो गए, लेकिन आने वाले session बिल्कुल ऑन टाइम आपको मिलने वाले हैं और बहुत बढ़िया तरीके से आपकी इसके अंदर preparation कराने वाले हैं। So let's go for the electric charges and field. आज electric charges and field की शुरुआत करेंगे और electric charges और field में हमने बहुत बढ़िया तरीके से आगे बढ़ना है और बढ़िया तरीके से आपको preparation करानी है। तो और ये भाई जो बच्चे अभी तक UNSAT के अंदर Enroll नहीं हुए, Unacademy National Scholarship Admission Test के अंदर Enroll नहीं हुए हैं, वो Enroll हो सकते हैं। उनके बेनिफिट्स क्या हैं, they can win a scholarship up to 150 crore, मतलब यहाँ पे आपको फ्री Subscription मिल सकता है प्लस का या आइकॉनिक का, ठीक है। और Euro Space Center के लिए आपको एक ट्रिप मिल सकता है, exclusive access मिल सकता है आपको Special Rankers’ Group का। और ये टेस्ट एट्थ और फिफ्टींथ अक्टूबर को होना है, ये टेस्ट एट्थ और फिफ्टींथ अक्टूबर को होना है और ये ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में होगा। और आप कोड यूज कर सकते हैं KHATTAR10, इस कोड का यूज करके आप इसके अंदर Enroll हो सकते हैं और इंडिया लेवल के टेस्ट में इंडिया लेवल के बच्चों के साथ बैठ के टेस्ट दे सकते हैं। और आपको बता दूं, पूरे इंडिया से इस बच्चे, पूरे इंडिया से बच्चे इसके अंदर Enroll होने वाले और इस टेस्ट की कॉस्ट को मिनिमम पॉसिबल रखा गया है, मतलब हंड्रेड रुपीज इसकी कॉस्ट है अगर आप कोड लगा लेते हो, या एटी नाइनटी नाइन रुपीज इसकी कॉस्ट है अगर आप कोड लगा लेते हो तो तब उसके बाद भी टेन परसेंट ऑफ आपको मिल जाएगा।
टेन परसेंट ऑफ आपको मिल जाएगा और मैक्सिमम बेनिफिट मिल जाएंगे। तो चाहे आप आईआईटी जेईई के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे NEET UG के लिए क्लास नाइन टू ट्वेल्थ की प्रिपरेशन चल रही है, तो आप इसके अंदर एनरोल हो सकते हैं और UNSAT दे सकते हैं Unacademy का ये National Scholarship Test, इसके अंदर आप लोग एनरोल हो सकते हैं। और भाई जिन्होंने इस session को लाइक नहीं करा है फटाफट से session लाइक कर देंगे, so that we can start with the session. This, uh, बढ़िया सा session हम शुरुआत कर पाए। और चलिए आज बेसिक्स की बात करते हैं। यार तुम्हें पता है जो ये Electric Charges और Field है ना, ये Electric Charges और Field, ये Electric Charges and Field एक बहुत बेसिक सा चैप्टर है। और इस चैप्टर के अंदर जो हमने पढ़ना है that is about, uh, charges at rest. मतलब सबसे पहले इसके अंदर क्या आएगा, चार्जेस एट रेस्ट। जब चार्जेस रुके होंगे, जब वो रेस्ट पे होंगे, उनके बारे में स्टडी करना होगा। देखो थोड़ा सा थ्योरेटिकल पोर्शन है आप में, आज हम डिस्कस करेंगे भी कैसे हम बॉडी को चार्ज करते हैं, कैसे बॉडी के अंदर चार्जिंग होती है, क्या चार्जेस की बात होती है। अच्छा, चार्जेस होते क्या, चार्जेस होते क्या? अगर मान लो एक बॉडी के पास पॉजिटिव चार्ज है और दूसरी के पास भी पॉजिटिव चार्ज है, वो पॉजिटिव और पॉजिटिव आपस में क्या करने वाले हैं, रिपेल करने वाले हैं। एक बॉडी के पास नेगेटिव चार्ज और एक के पास पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव और पॉजिटिव आपस में क्या करने वाले हैं, अट्रैक्ट करने वाले हैं। मतलब ये वो चार्ज ही है ना जो फोर्स का नेचर पता कर रहा है, फोर्स का अमाउंट पता कर रहा है और फोर्स किस तरीके से लगने वाले है उस सब चीज का पता कर रहा है। तो मतलब can I simply say that charges, it is the inherent property, it is the inherent property, it is the inherent property, और किसकी प्रॉपर्टी है, of the body which give rise to force. It is the inherent property of the body which give rise to force, जिसकी वजह से क्या लगेगा, फोर्स लगेगी between two bodies, which give rise to force between two bodies, दो बॉडीज के बीच में फोर्स लगने वाली है। आप लोग भी चैट बॉक्स के अंदर आके बता सकते हो भाई कितने तरीके की यहां पे चार्जेस हो सकते हैं, how many types of charges are there, कितने टाइप के चार्जेस होते हैं। फटाफट से इसका डिस्कशन करेंगे और बढ़िया तरीके से आज चलेंगे। अगर मैं बात करूं ना, चार्जेस दो तरीके के हैं, एक पॉजिटिव चार्ज है, एक पॉजिटिव चार्ज है और दूसरा कैसे है, नेगेटिव चार्ज, और दूसरा कैसे है, नेगेटिव चार्ज। चार्जेस की वजह से ही फोर्स लगेगी, चार्जेस की वजह से ही फोर्सेस का नेचर पता चलेगा कैसा उसका नेचर है। और दो तरीके के चार्ज, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। अगर पॉजिटिव चार्ज के एग्जांपल की बात करूं ना, तो बहुत साधारण सा एग्जांपल है इसका, प्रोटॉन। प्रोटॉन एक ऐसा पार्टिकल है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन एक ऐसा पार्टिकल है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, और इलेक्ट्रॉन एक ऐसा पार्टिकल है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। इलेक्ट्रॉन एक ऐसा पार्टिकल है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। क्या ये बातें क्लियर है? That proton and electron are the two types of charges, two basic type of charges. Proton carry positive charge and electron carry negative charge, and electron carry negative charge. अच्छा, इसकी यूनिट की बात करता हूं तो इसकी यूनिट क्या रहती है, कूलम रहती है, और कूलम का जो सिंबल रहेगा that is C, coulomb का जो सिंबल रहेगा that is C. और ये एक स्केलर क्वांटिटी है। अब ये स्केलर क्वांटिटी का मतलब क्या होता है, इसके अंदर डायरेक्शन मैटर नहीं करती यार। आप चार्ज दे रहे हो एक बॉडी को, एक बॉडी को इलेक्ट्रॉन दे रहे हो, लेफ्ट से दे लो, राइट से दे लो, लेफ्ट से दे लो, राइट से दे लो, अपवर्ड दे लो, डाउनवर्ड दे लो, कोई फर्क ही नहीं है यार। चार्ज देना है जहां से मर्जी दो, charge does not depend on direction, and if it does not depend on direction that means it is a scalar quantity, that means it is a scalar quantity. अच्छा, कितना चार्ज होता है? अगर मैं बात करूं ना प्रोटॉन की, प्रोटॉन पे चार्ज होता है 1.6 into ten raise to power minus nineteen coulomb positive में, इलेक्ट्रॉन पे 1.6 into ten raise to power minus nineteen coulomb negative में। मतलब they will have, मतलब दोनों चार्जेस का जो ये मैग्नीट्यूड है ये बराबर है। जितना प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है, जितना प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है उतना ही इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज है। और आपको पता है हर एक मटेरियल, आपने सुना होगा, हर चीज किससे बनी है? मॉलिक्यूल से। मॉलिक्यूल किससे बने? एटम से। एटम किससे बने? प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन को मिला के। मतलब these are the elementary particles of every matter. कोई भी मैटर, कोई भी बॉडी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन से मिलके बनी है। So can I say that this is the basic quantum of charge? इसको मैं ई के नाम से जानता हूं, basic quantum of charge. Basic quantum of charge ये ई हो जाएगा। अगर आपसे कोई पूछता है भाई चार्ज ऑन प्रोटॉन कितना होगा, चार्ज ऑन प्रोटॉन कितना होगा, तो आपका आंसर होगा प्रोटॉन पे चार्ज होता है plus E. Charge on electron कितना होगा, तो इलेक्ट्रॉन के चार्ज का आंसर होगा माइनस ई। ई मतलब 1.6 into ten raise to power minus nineteen. E मतलब 1.6 into ten raise to power minus nineteen. That's it from the charges. ये चार्जेस क्या होते हैं यहां से पता लग गया। ये एक बॉडी की इनहेरेंट प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से फोर्स लगेगी। दो तरीके के होते हैं, एक प्रोटॉन और दूसरा न्यूट्रॉन, एक प्रोटॉन और दूसरा न्यूट्रॉन, सॉरी एक प्रोटॉन और दूसरा इलेक्ट्रॉन, एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव, सॉरी एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव। पॉजिटिव चार्ज प्रोटॉन पे, नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन पे, बेसिक क्वांटम चार्ज कैरी करते हैं, स्केलर क्वांटिटी और कूलम इसकी यूनिट है, कूलम इसकी यूनिट है। हाँ जी, आगे चलें। और भाई सेशन लाइक नहीं किया जिन्होंने, फटाफट से लाइक कर दो, जल्दी से लाइक कर दो और बढ़िया तरीके से आगे चलते हैं। अच्छा, अब चलेंगे यार प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज की तरफ। कितने तरीके के चार्जेस होते हैं और ये तो हमने डिस्कस कर लिया। अब इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती है ये, ये बहुत बेसिक से डिस्कस करते हैं। अच्छा, पहली बात तो यार स्केलर क्वांटिटी है, ये पहली प्रॉपर्टी तो हमने पढ़ ली, ये पहली प्रॉपर्टी तो हमने पढ़ ली दैट, uh, ये एक स्केलर क्वांटिटी है। उसके बाद दूसरी प्रॉपर्टी आती है लाइक चार्जेस क्या करेंगे, मतलब एक जैसे दिखने वाले, पॉजिटिव और पॉजिटिव है, नेगेटिव और नेगेटिव है। अगर पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव है, they will going to repel each other. ये दोनों आपस में क्या करने वाले हैं, रिपेल करने वाले हैं। The charges will going to repel each other. और अगर मान लो अनलाइक चार्जेस है, अनलाइक चार्जेस का मतलब क्या होगा, एक पॉजिटिव चार्ज और दूसरा नेगेटिव है, एक पॉजिटिव चार्ज और दूसरा नेगेटिव है, they will going to attract each other. ये आपस में अट्रैक्ट करने वाले हैं, ये आपस में अट्रैक्ट, सब जानते हैं यार, पॉजिटिव और पॉजिटिव रिपेल करेंगे, नेगेटिव और नेगेटिव रिपेल करेंगे, पॉजिटिव और नेगेटिव अट्रैक्ट करेंगे। क्या अब क्वेश्चन सीधा साधा आएगा? ऐसा पूछ लेंगे क्या? ये दो पॉजिटिव चार्ज पड़े हैं, बताओ क्या करेंगे? देर आर फ्यू ऑप्शन, कुछ भी नहीं करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, रिपेल करेंगे, इनकी मर्जी। तो भाई ऐसा तो आएगा नहीं। अब हमारे से क्या पूछेंगे बताओ, Q1 और Q2 इसका प्रोडक्ट जीरो से बड़ा है, दो चार्जेस का प्रोडक्ट जीरो से बड़ा है। अगर दो चार्जेस का प्रोडक्ट जीरो से बड़ा है तो मुझे यह बताओ भाई ये क्या सिग्निफिकेंस है इसका, क्या मतलब है इसका? अगर दो चार्जेस का प्रोडक्ट जीरो से बड़ा है, क्या इसका कोई सिग्निफिकेंस है? क्या इससे आप कुछ समझ पाते हो भी क्या मतलब है इसका, इसका क्या सिग्निफिकेंस है? जल्दी से चैट बॉक्स में लिख के बताएंगे, क्योंकि चैट बॉक्स आपका वेट कर रहा है। दो चार्जेस का प्रोडक्ट अगर जीरो से बड़ा है, ये चार्जेस अट्रैक्ट करेंगे या रिपेल करेंगे? ये चार्जेस अट्रैक्ट करेंगे या रिपेल करेंगे? और भाई शेयर करते रहा करो सेशन, तुम लोग बढ़िया तरीके से सेशंस को शेयर करो ताकि हम भी अपने एफर्ट्स को और बढ़ा सकें। जल्दी से, और लाइक भी कर दो यार फटाफट से। आज थोड़ा सा टेक्निकल फॉल्ट के कारण 12:30 पे लाइव आए हैं और, अ, नेक्स्ट सेशन आपका 12 पीएम पे होगा और कल ही होगा। डेफिनेटली हम बिल्कुल टाइम पे आएंगे। रिपेल करेंगे, they will going to repel each other. Let's check क्या करते हैं। अच्छा, दो चार्जेस का प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई करके जीरो से बड़ा आना चाहिए। दो चार्जेस को मल्टीप्लाई करके जीरो से बड़ा तभी आएगा, आइदर बोथ आर पॉजिटिव, क्योंकि पॉजिटिव और पॉजिटिव का product positive, either both are negative, क्योंकि नेगेटिव और नेगेटिव का प्रोडक्ट भी पॉजिटिव होगा। तो I will simply say that these are two like charges, ये दोनों एक जैसे दिखने वाले चार्जेस हैं। अगर ये एक जैसे दिखने वाले चार्जेस हैं, that means they will going to repel each other. आपके ऑप्शन में कुछ भी आ सकता है, आपसे पूछ सकते हैं लाइक चार्जेस हैं, अनलाइक चार्जेस हैं, या डाटा इनसफिशिएंट है, तो आपका आंसर होगा लाइक चार्जेस है, they will going to repel each other. अगर Q1 Q2 less than zero हुआ, मतलब उनका प्रोडक्ट जीरो से छोटा हुआ, प्रोडक्ट जीरो से छोटा होने का मतलब एक चार्ज पॉजिटिव होगा और एक नेगेटिव होगा, तभी उनको मल्टीप्लाई करके नेगेटिव आंसर आएगा, तभी उनको मल्टीप्लाई करके नेगेटिव आंसर आएगा। That means they are unlike charges, and unlike charges क्या करते हैं, ये लोग आपस में अट्रैक्ट करते हैं, ये लोग आपस में अट्रैक्ट करते हैं, they will going to attract each other, ये आपस में अट्रैक्ट करने वाले हैं। क्या ये बात क्लियर है? ये आपस में अट्रैक्ट करने वाले हैं। पहली प्रॉपर्टी होगी ये भाई, लाइक चार्जेस क्या करते हैं, रिपेल करते हैं, अनलाइक चार्जेस क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, तो इसके सिग्निफिकेंस भी पूछे जा सकते हैं। फिर दूसरा आता है ये एडिटिविटी होती है, एडिटिव इन नेचर है, एडिटिविटी की प्रॉपर्टी शो करता है, मतलब आपने क्या करना है, अगर मान लो एक बॉडी को काफी सारे चार्जेस दे रहे हो, इधर से Q1, इधर से Q2, इधर से Q3, इधर से Q4, क्या डायरेक्शन मैटर करेगी क्या? क्या एक बॉडी को जब चार्ज देते हो तो उसके अंदर डायरेक्शन मैटर करती है, आप उसको किस डायरेक्शन से चार्ज दे रहे हो? हाँ जी, फटाफट से, मतलब मुझे एक सिंपल सी बात करता हूं, charge being a scalar quantity, Charge is a scalar quantity. अगर चार्ज एक स्केलर क्वांटिटी है तो मुझे फटाफट से चैट बॉक्स के अंदर बता दो भाई, क्या इसके अंदर डायरेक्शन मैटर करती है? आप कहां से बॉडी को चार्ज दे रहे हो, इधर से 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 दे रहे हो, क्या ये मैटर करेगा भी आपने इसको डायरेक्शन कौन सी डायरेक्शन से चार्ज दिए? नहीं। अगर डायरेक्शन मैटर नहीं करती तो आपने टोटल चार्ज निकालने के लिए क्या करना है, Q1 plus Q2 plus Q3 plus Q4, simply add कर देना है। टोटल चार्ज जो भी आपने टोटल चार्ज निकालना है वो किसके बराबर होगा, algebraic sum of, algebraic sum of individual charge. जितने भी चार्जेस हैं, जितने भी चार्जेस हैं सबका एल्जेब्रिक सम कर देना है, मतलब सिंपली ऐड कर देना है सबको, सबको सिंपली ऐड कर देना है, सबको सिंपली ऐड कर देना है। हाँ भाई, आगे बात समझ। पहली प्रॉपर्टी थी like charges will going to repel each other, unlike charges will going to attract each other. देखो यार, इसमें तो डायरेक्शन नहीं मैटर करती ना, मैंने आपको बोला था ये स्केलर क्वांटिटी है, इसके अंदर डायरेक्शन का कोई लेना देना नहीं होता। अगर डायरेक्शन किसी भी क्वांटिटी में डायरेक्शन का कोई लेना देना नहीं होता, वो स्केलर क्वांटिटी होती है, तो उसको सिंपली ऐड कर देते हैं। वहां पे हमारा आ, ऐसा नहीं होगा भी हम राइट से चार्ज दे रहे तो पॉजिटिव होगा, लेफ्ट से देंगे तो नेगेटिव होगा। ये सिचुएशन वहां पे नहीं आने वाली, ये सिचुएशन वहां पे नहीं आने वाली। Third property is conservation of charge. Third property is conservation of charge. अब ये conservation of charge is very important. ये क्या बोलते हैं, charge can neither be created, charge can neither be created, ना आप उसको क्रिएट कर सकते, नॉर बी डिस्ट्रॉयड, ना आप उसको डिस्ट्रॉय कर सकते। Charge can neither be created nor be destroyed. कहने का मतलब क्या है, आपके पास एक बॉडी है, आपके पास एक बॉडी है जिसके ऊपर फोर कूलम का चार्ज है, एक दूसरी बॉडी है जिसके ऊपर टू कूलम का चार्ज है, इस, इसको हमने एक वायर से कनेक्ट कर दिया। This is a body number A and this is body number B. फटाफट से चैट बॉक्स के अंदर लिख के बताओ, चार्ज का ट्रांसफर तब होता है when they are connected. हमने इसको कनेक्ट कर दिया, चार्ज ट्रांसफर कहां से कहां तक होगा? मेरी बात ध्यान से सुनो, एक बॉडी के ऊपर फोर कूलम का चार्ज है और एक बॉडी के ऊपर टू कूलम का चार्ज है। अब मैंने इनको कनेक्ट कर दिया by the means of wire, तो ये चार्ज कहां से कहां तक फ्लो करेगा, ए टू बी या B to A? Charge can neither be created nor be destroyed, ना हम इसको बना सकते ना हम इसको खत्म कर सकते, सिर्फ एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर कर सकते हैं। सौरभ बोल रहा है फोर कूलम टू टू कूलम होगा, मतलब चार कूलम वाली बॉडी में से दो कूलम वाली बॉडी में जाएगा। Can I say that higher charge body से लेके लोअर चार्ज बॉडी के अंदर जाएगा।
हायर चार्ज बॉडी से लेके लोअर चार्ज बॉडी के अंदर जाएगा, ए टू बी जाएगा। और कब तक जाएगा? जब तक दोनों का चार्ज सेम ना हो जाए। जब तक दोनों का चार्ज सेम ना हो जाए, एक चार्ज है फोर कूलम और दूसरा है two coulomb divided by two, six by two answer कितना बनेगा? थ्री कूलम। मतलब ये चार्ज ट्रांसफर तब तक होगा जब तक दोनों बॉडीज के ऊपर कितना चार्ज ना हो जाए, थ्री थ्री कूलम। जब तक दोनों बॉडीज के ऊपर कितना चार्ज ना हो जाए, थ्री थ्री कूलम। मेरी बात ध्यान से सुनेंगे, यहां पे फोर प्लस टू कितना चार्ज है, सिक्स कूलम। ये ट्रांसफर होने से पहले की बात है। चार्ज कैन आएगा, this is can, charge can neither be created nor be destroyed. अब मेरी बात ध्यान से सुनेंगे, क्या बोल रहा हूं मैं यहां पे। ट्रांसफर होने से पहले टोटल चार्ज कितना था, सिक्स कूलम। ट्रांसफर होने के बाद टोटल चार्ज कितना है, सिक्स कूलम। क्या चार्ज को क्रिएट किया गया? क्या चार्ज बढ़ा है? नहीं। क्या चार्ज खत्म हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया? नहीं। Charge can neither be created nor be destroyed. पहली तीन प्रॉपर्टी हमारे पास हो चुकी है and there are basically four properties. पहली प्रॉपर्टी क्या बोलती है? That like charges gonna repel each other, unlike charges gonna attract each other. Second property क्या बोलती है? ये एडिटिव होते हैं। एडिटिव का मतलब क्या होता है? अभी स्केलर क्वांटिटी है, अगर आपने टोटल चार्ज निकालना हो तो आप इसको सिंपली ऐड कर सकते हो। अगर आपने टोटल चार्ज निकालना है तो आप इसको सिंपली ऐड कर सकते हो, ठीक है। और conservation of charge, charge can neither be created nor be destroyed, only it can transfer from one body to another, only it can transfer from one body to another. एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर कर देते हैं। क्या आपको इसकी फोर्थ प्रॉपर्टी का नाम पता है? क्या आपको इसकी फोर्थ प्रॉपर्टी का नाम पता है? जल्दी से चैट बॉक्स में लिख के बताओ। Fourth property, different charges will gonna attract each other, वही बोल रहे थे। अनलाइक मतलब डिफरेंट चार्जेस, लाइक मतलब एक जैसे देखने वाले चार्ज, मतलब मेरे जैसा कोई शक्ल वाला आदमी आ जाए तो मैं उससे रिपेल करूंगा, because we are like to each other. मैं भगा दूंगा, तू भाग जा यार, तूने नहीं पढ़ाना है, मैंने मैंने पढ़ाना है यहां पे। हाँ जी, और कोई प्रॉपर्टी जिसके बारे में जानते हो? एक बहुत फेमस प्रॉपर्टी है क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। हाँ भाई, अब ये क्या होता है क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज? यार ये तो बहुत सिंपल है। मान लो अगर एक बॉडी के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है ना, और एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है ई, तो इसका twice of E total charge होगा। एक बॉडी के अंदर पांच इलेक्ट्रॉन है, अगर एक बॉडी के अंदर पांच इलेक्ट्रॉन है तो इसका टोटल चार्ज क्या होगा, five times of E. Negative में होगा नो डाउट, अगर इलेक्ट्रॉन है तो नेगेटिव में होगा।
ठीक है, और अगर एक बॉडी के अंदर 10 इलेक्ट्रॉन है तो 10 इलेक्ट्रॉन के लिए उसके ऊपर टोटल चार्ज कितना होगा, टेन ई, और ई एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है। लेकिन अगर मैं बात करता हूं भाई, अगर एक बॉडी के पास एन इलेक्ट्रॉन है तो उसका टोटल चार्ज किसके बराबर होगा, एन ई। तो उसका टोटल चार्ज किसके बराबर होगा, N E. That basically means जो हमारा चार्ज है ना वो डिस्क्रीट नंबर में आता है, वो डिस्क्रीट नंबर में आता है। डिस्क्रीट नंबर का मतलब क्या होता है भाई, अगर पहले ई है तो बाद में कितना हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ ई। क्या कभी ऐसा पॉसिबल है भाई आपका चार्ज 1.5 ऑफ ई हो, मतलब एक बॉडी के अंदर, अ, वन एंड हाफ इलेक्ट्रॉन हो, एक पूरा इलेक्ट्रॉन और एक आधा इलेक्ट्रॉन हो, इज इट पॉसिबल? नहीं। मतलब ये डिस्क्रीट नंबर में आता है। ई के बाद सीधा कौन सी वैल्यू उठाएगा, टू ई। टू ई के बाद कितनी वैल्यू उठाएगा, थ्री। कॉन्टिन्यूअस में कोई वैल्यू नहीं उठाएगा। कॉन्टिन्यूअस नंबर का मतलब है कोई मर्जी वैल्यू उठा सकता है, चाहे 1.1 हो, चाहे 1.2 हो, चाहे 1.3 हो, चाहे 1.31 हो, चाहे 1.35 हो। डिस्क्रीट नंबर का मतलब होता है एक नंबर के बाद डायरेक्टली दूसरा नंबर, बीच में से कोई वैल्यू नहीं उठेगी, बीच में से कोई वैल्यू नहीं उठेगी। ई के बाद डायरेक्टली क्या आएगा, टू ई, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर ई, फोर ई के बाद फाइव ई, फिर सिक्स ई, फिर सेवन ई, फिर एट ई, फिर नाइन ई, फिर टेन ई। तो मतलब जो टोटल चार्ज होते हैं ना वो किसके बराबर होता है, एन ई। और एन क्या चीज है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। इसके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है and this number of electrons is always in integral number. ये हमेशा इंटीग्रल नंबर में होते हैं। और यहां पे एन की वैल्यू क्या होगी, 0 1 2 3 and so on. These are the number of electrons. सिर्फ नेचुरल नंबर, इंटीग्रल नंबर भी कह सकते हो, मतलब नेचुरल नंबर भी कह सकते हो, जीरो भी हो सकते हैं तो होल नंबर लेके चलो, ठीक है। तो भाई अच्छा बताओ जरा एक बार, जरा छोटा सा क्वेश्चन, अगर एक बॉडी के पास 20 इलेक्ट्रॉन है, अगर एक बॉडी के पास 20 इलेक्ट्रॉन है तो उसके पास टोटल चार्ज कितना होगा? अगर एक बॉडी के पास 20 इलेक्ट्रॉन, कॉमन सेंस ही बात है, अगर इलेक्ट्रॉन है तो नेगेटिव चार्ज होगा। मतलब एक बच्ची बोल रही है राइटिंग अच्छी नहीं है, भाई मैं इससे अच्छी नहीं लिख पाऊंगा, और शायद ये बहुत साफ लिखा गया है, ठीक है, शायद उसको पता नहीं है जेड कैसे लिखा जाता है, ए कैसे लिखा जाता है, बाकियों को आ रही है ना भाई राइटिंग समझ। माइनस ट्वेंटी ई, यार ये तो पहली बार बोला मेरे को किसी ने भी आपकी राइटिंग अच्छी नहीं है। कोई नहीं भाई सुधार लेंगे, आज ही राइटिंग क्लासेस ज्वाइन कर लेते हैं हम। एक इलेक्ट्रॉन पे ई होता है तो 20 इलेक्ट्रॉन पे 20 ई होगा, तो 20 इलेक्ट्रॉन पे 20 ई होगा।
हाँ ठीक है। और आकांक्षा जी आप पढ़ने की ट्राई तो करो एक बार, आपने पढ़ाया बच्चों को नहीं समझ आया, आप एक बार सुनो तो सही। आप बोल रहे हो राइटिंग अच्छी लिखो, अब ये क्यू को कैसे लिखो, क्यू ऐसे ऐसे जाएगा, ऐसे मतलब ये अच्छी राइटिंग में आ जाएगा, चलो कोई बात नहीं। अच्छा ये एक बार समझने की कोशिश कीजिए, आएगा समझ। ये बहुत सिंपल सी बातें बोल रहा हूं। एक इलेक्ट्रॉन पे ई चार्ज है, दस पे कितना होगा, टेन ई। ये बचपन में सीखा था। अगर एक जने के पास पांच रुपए हैं तो दस जनों के बाद पचास रुपए होंगे, ठीक है। अच्छा एक और बात सुनो यार, अगर मान लो एक बॉडी के अंदर प्रोटॉन्स इलेक्ट्रॉन से ज्यादा हैं, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन से ज्यादा है, तो ये बॉडी कैसी होगी? ये पॉजिटिवली चार्ज होगी या नेगेटिवली चार्ज होगी? बहुत सिंपल सी बात पूछ रहा हूं। एक बॉडी के अंदर protons, number of protons is much much greater than number of electrons, तो ये बॉडी कौन सी चार्ज बॉडी है? पॉजिटिवली चार्ज है, नेगेटिवली चार्ज है, या कोई चार्ज ही नहीं होगा? बहुत बढ़िया। अगर प्रोटॉन्स ज्यादा हैं तो कौन सी चार्ज होगी? पॉजिटिवली चार्ज बॉडी होगी। It is a positively charge body. और अगर एक बॉडी के अंदर इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हैं as compare to protons, this is a negatively charge body, this is a negatively charge body. और अगर एक बॉडी के अंदर प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स का नंबर बराबर है, जैसे एटम के अंदर होता है, जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं, जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं, अगर दोनों का नंबर बराबर होगा तो कैसी होगी ये बॉडी? तो ये किस तरीके की बॉडी होने वाली है? न्यूट्रल। बहुत बढ़िया। इस केस में ये कैसी होने वाली है? न्यूट्रल। तो ऐसे ही बोलते हैं atom as a whole is electrically neutral, क्योंकि जितने प्रोटॉन्स होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो ऐसे ही एटम पे कोई चार्ज नहीं होता, वो न्यूट्रल होती है, ठीक है। अच्छा अब फिर से बात आते हैं मेथड ऑफ चार्जिंग में। ये चार्जेस के बारे में तो खत्म हो गया, अब हम चलते हैं मेथड ऑफ चार्जिंग पे। क्या आप लोग बता सकते हो कितने तरीके के चार्जिंग के मेथड होते हैं? How many methods are there to charge a body? एक बॉडी को चार्ज करने के कितने मेथड है? एक बॉडी को चार्ज करने के कितने मेथड है? दो, चार, तीन। त्रिवेदी साहब दो, मुस्कानप्रीत कौर चार, एस थ्री, वेरियस। आपको बेसिकली बता दूं, there are basic three types of method to charge a body. First one is friction, first one is friction, second one is induction, second one is induction and third one is conduction, third one is conduction. ये तीन बेसिक प्रोसेस है एक बॉडी को चार्ज करने के। मतलब या तो आप फ्रिक्शन से चार्ज कर सकते हो, या इंडक्शन से चार्ज कर सकते हो, या कंडक्शन से चार्ज कर सकते हो। अगर बात करूं फ्रिक्शन की, यार क्या होता है, when one body When one body is rubbed, rub करना है over the surface of another, rubbed over the surface of another, दूसरी बॉडी के सरफेस पे रब किया जाएगा। अच्छा, इससे क्या होगा? मान लो क्या होता है, मैंने क्या करा, एक बॉडी को, यार देखो क्या होता है, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन सबको पता है लूजली बाउंड होते हैं, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन लूजली बाउंड होते हैं, तो क्या करा, एक बॉडी को दूसरी बॉडी के ऊपर ऐसे रब कर दिया। अब ऐसे रब करने से क्या होगा, एक बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकल के दूसरी बॉडी में चले जाएँगे, एक बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकल के दूसरी बॉडी में चले जाएँगे। अगर एक बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकल के दूसरी में जाएँगे, जिसके पास इलेक्ट्रॉन जाएँगे वो बन जाएगी नेगेटिवली चार्ज, और जिसमें से इलेक्ट्रॉन निकल के जाएँगे वो क्या बन जाएगी, पॉजिटिवली चार्ज। जब एक बॉडी को दूसरी बॉडी के साथ रब किया जाएगा तो एक से इलेक्ट्रॉन निकल के, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन निकल के दूसरी के अंदर, जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन गए हैं वो बन जाएगी negatively charge. This is a negatively charge body, ये एक नेगेटिवली चार्ज बॉडी हो जाएगी। और जिस बॉडी के पास इलेक्ट्रॉन गए हैं, सॉरी जिस बॉडी के अंदर से इलेक्ट्रॉन गए हैं, that will become positively charge, वो कैसी बन जाएगी, पॉजिटिवली चार्ज। तो भाई ये आपको पता होना चाहिए भाई फ्रिक्शन के अंदर क्या होता है, फ्रिक्शन के अंदर क्या होता है, one body is rubbed over the surface of another. हाँ, comb and small piece of paper, आप कॉम को रब करते हो वो चार्ज हो जाती है, and that charge, sorry that charge square will attract the piece of paper, वो स्मॉल पीस ऑफ पेपर को अट्रैक्ट करता है। That is the friction, frictional electricity. और ऐसी इलेक्ट्रिसिटी जो रब करने की वजह से आती है उसको क्या बोलते हैं, फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। क्या ये बात क्लियर है? हाँ जी, आ गया बढ़िया तरीके से समझ। अब चले इंडक्शन की तरफ। Next will go for induction. Induction में क्या होता है, when a, when a charge rod, when a charge rod is brought near an uncharged conductor, near an uncharged conductor, एक अनचार्ज कंडक्टर के पास लेके आएँगे। होता क्या है देखो यार, एक अनचार्ज कंडक्टर है, इसके अंदर बहुत सारे पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस रैंडमली अलाइंड है, और मैंने इसको एक इंसुलेटिंग स्टैंड पे रख दिया, इसको एक इंसुलेटिंग स्टैंड पे रख दिया, और एक पॉजिटिवली चार्ज रॉड इसके पास ले आया। टच नहीं करी, विदाउट कांटेक्ट चल रहा है, विदाउट कांटेक्ट चल रहा है, हमने टच नहीं करा इसको, विदाउट कांटेक्ट है। तो ये अपने पास नेगेटिव चार्ज खींचेगा, मतलब ये कह सकते हो भाई यहां से इलेक्ट्रॉन खींच के अपने पास ले आएगा, और जिससे इलेक्ट्रॉन निकल के आए उसके पास पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, और जिससे इलेक्ट्रॉन निकल के आए उसके पास पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा।
सर आपको ये पता होगा भी एटम के अंदर जो आउटर मोस्ट घूमते हैं वो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो एक बॉडी के अंदर से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, कभी भी प्रोटॉन की मूवमेंट नहीं होती है। इसने भी यहां से इलेक्ट्रॉन खींच लिए तब इसके पास पॉजिटिव चार्ज आ गया, ठीक है। और ये वाला एक्सेस चार्ज है, मुझे ये चार्ज नहीं चाहिए, और जो चार्ज नहीं चाहिए होता ना मैं उसकी कर देता हूं अर्थिंग। जो चार्ज नहीं चाहिए होता उसकी क्या कर दी जाती है, अर्थिंग। ध्यान से सुनना, the process of sharing excess charge with earth, जो फालतू का चार्ज है वो अर्थ को दे दो। This phenomena of charging a body, देखो अब हो क्या रहा है, ध्यान से, अर्थिंग करी हमने इसकी, ये अर्थिंग कर दी। हर एक घर के हर अप्लायंस में अर्थिंग की जाती है, आपको पता होगा, सो that हम एक्स्ट्रा चार्ज जो होता है वो हमारे अंदर ना ट्रांसफर हो जाए, इसलिए अर्थिंग करते हैं। तो एक पॉजिटिवली चार्ज रॉड है और उसकी तो अर्थिंग कर दी। Now remove this road, अगर इस रोड को हटा देंगे तो यहां पे नेगेटिवली चार्ज रेंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, यहां पे नेगेटिवली चार्ज रेंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अगर ये चार्ज यहां पे डिस्ट्रीब्यूट हो गया ना, this body will become negatively charge body, this body will become negatively charge body. पहले कोई चार्ज नहीं था, पहले कोई चार्ज नहीं था, एक रॉड को पास लेके आए, रॉड को पास लाने से क्या हुआ, नेगेटिव चार्ज पास आया, पॉजिटिव दूर गया, पॉजिटिव की अर्थिंग कर दी, इसको हटा दिया, नेगेटिवली रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो गया, नेगेटिवली चार्ज रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो गया। तो भाई इस तरीके से एक बॉडी को चार्ज किया जा सकता है, लेकिन चार्ज करने के लिए हमें कांटेक्ट में प्लेस करना जरूरी नहीं है। तो जो विदाउट कांटेक्ट हुआ, जो विदाउट कांटेक्ट हुआ that is called induction. उसे क्या बोला जाता है, इंडक्शन बोला जाता है, that is called induction. And do remember this is a temporary process, ये एक टेम्परेरी प्रोसेस है, ये एक टेम्परेरी प्रोसेस है। ये एक बार चार्जिंग कर दी तो ऐसा नहीं अभी होए रहेगी, इसके बाद फिर से ये रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, और जब फिर से रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे फिर चार्जिंग खत्म हो जाएगी। This is a temporary process, ठीक है। चलिए याद रखना, रब करोगे तो कौन सी है फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी, रब करोगे तो कौन सी है फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। पास लेके आओगे बिना कांटेक्ट के रखोगे तो इंडक्शन, बिना कांटेक्ट के रखोगे तो इंडक्शन। अब इसके बाद फिर आता है conduction, the next thing is conduction. अब ये कंडक्शन कैसे करनी है, तो कंडक्शन करने के लिए क्या होगा, एक बॉडी जिसके ऊपर, अ, टेन कूलम का चार्ज था, ये दूसरी बॉडी जिसके ऊपर टू कूलम का चार्ज था, हमने इनको कांटेक्ट में प्लेस कर दिया। अब जब कांटेक्ट में प्लेस करेंगे ना, जब कांटेक्ट में प्लेस करेंगे, the process of charging of one body with respect to another, दूसरी बॉडी को चार्ज करना एक के रिस्पेक्ट में whenever they are placed in contact, तो उसको क्या बोल देंगे, कंडक्शन।
ठीक है, जल्दी से एक बार चैट बॉक्स के अंदर लिख के बताओ भाई, ये जब आपस में कांटेक्ट में आएंगे तो कांटेक्ट में होने के बाद इनका चार्ज शेयर होगा, तो जब चार्ज शेयर हो जाएगा तो उसके बाद दोनों पे कितना कितना चार्ज आएगा, उसके बाद दोनों पे कितना कितना चार्ज आएगा, चैट बॉक्स में लिख के बताओ। हमने आज चार्जेस की प्रॉपर्टीज पढ़ी, कितने तरीके के चार्ज होते हैं सब पढ़ा। अब मुझे बताओ कंडक्शन के अंदर सिक्स एंड सिक्स, बहुत बढ़िया, कैसे निकालते हैं? इन दोनों को ऐड करके डिवाइडेड बाय टू, तो ट्वेल्व डिवाइडेड बाय टू आंसर कितना आने वाला है, दिस इज सिक्स कूलम। तो मतलब यहां से सिक्स कूलम और सिक्स कूलम का चार्ज आने वाला है, and that is by contact, and if it is by contact that is called conduction. इसको क्या बोला जाएगा? कंडक्शन बोला जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? ठीक है, सिक्स कूलम ही। तो भाई आज का ये लेक्चर थोड़ा सा छोटा रखा गया क्योंकि आज हमारा ये सेशन लेट शुरू हुआ था और, अ, टेक्निकल फॉल्ट की वजह से। कल हमारा लेक्चर होने वाला है बारह बजे, बिल्कुल एग्जैक्ट ट्वेल्व पीएम पे शुरू करेंगे। और वो लेक्चर किसके ऊपर होगा? कूलम्स लॉ के ऊपर। वो लेक्चर किसके ऊपर होगा? कूलम्स लॉ के ऊपर। तो be ready for this session, कल मिलेंगे उसी जोश के साथ कूलम्स लॉ के अंदर। ठीक है, बारह बजे आ जाना, पूरे कूलम्स लॉ पढ़ाएंगे बढ़िया तरीके से, फिर उसके कुछ तगड़े तगड़े क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, तगड़े तगड़े क्वेश्चन करेंगे। Thank you so much. Session को लाइक कर देना और वीडियो सबके साथ शेयर कर देना। कल बारह बजे ही मिलेंगे, आज टेक्निकल फॉल्ट था, कल नहीं होगा। Thank you, thank you so much.